जारे कुश्च आल्राइट सो कुश्चन आया है कि जो डाइवोर्स है अगर हम डाइवोर्स केस लेते हैं तो उसका हमारी जोब पर क्या इफेक्ट करता है ठीक है I am talking about government job suppose पती की government job है पर वाइव केस करती है डाइवोर्स का तो देखो आपको कुछ फरक नहीं पड़ता क्योंकि जो यह law है यह personal law है आपने कोई crime नहीं किया जैसे कि Hindu Mahiris Act आपने देखा होगा वह personal law है यह आपके उपर अप्लाई होगा उससे आपकी job का कोई लेना देना नहीं है डीवी डालती है उसका भी कोई इतना वह है नहीं क्योंकि उसमें भी settlement हो जाता है और अगर डाइवोर्स केस करती है कुछ लोग उसने डाइवोर्स के बाद भी वह maintenance देखो यह उता है यह maintenance तो लेएगी लेकिन आपका job पे कोई फरक नहीं पड़ेगा आपकी basic government job हो और कोई भी हो बस वह criminal नहीं होना चाहिए आपने उसके साथ मार बीट नहीं की होनी चाहिए क्योंकि डाइवोर्स एक मतलब marriage होती है उसका उल्टा ही लगा लो तो उसका job से कोई लेना देना नहीं बस वह बात अलग है समाज में आपको कहें लोग की डाइवोर्सी है वगारा वह तो हैंडल करना ही पड़ता है लेकिन वैसे कोई job पे effect नहीं पड़ता है अब आपकी कोई पर्मोशन नहीं रुपेगी इस चीज़ को लेकर की भी ये डाइवोर्सी है सेम वाइव के लिए अब समाज कैसा है वह अलग बात है समाज में तो होती है कि यारी डाइवोर्सी है पता नहीं आया है तो वैसे कोई आपको effect नहीं पड़ता है और एक question और आता है कि जो डाइवोर्स केस है वह कहां से कर सकता है तो आपके पास option है या तो wife के वहाँ से कर लो जहां wife रहती हो जहां husband रहता हो अगर suppose husband दू किसी और state का है और wife दू state का है तो आप mutual consent से एक जिगे चुन लो ठीक है कोज of action कर लो ठीक है